नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। आज हम बात करेंगे एक ऐसे विवेकशील, कर्मठ और जुझारू अधिकारी के बारे में जिनका नाम भी विवेक जोशी है। उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस अधिकारी विवेक जोशी को हरियाणा सरकार द्वारा मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। विवेक जोशी ने इससे पहले केंद्र और हरियाणा सरकार में कई अहम पदों पर कार्य किया है। केंद्र में कई मंत्रालयों में ज्वाइंट सेक्रेटरी और कई मंत्रालयों में सेक्रेटरी के पद पर सफलतापूर्वक कार्य किया है। यहाँ तक कि केंद्र में वित्त सचिव के पद पर भी कार्य किया है। वित्त सचिव का पद बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है। उन्होंने न केवल एनडीए सरकार के साथ बल्कि यूपीए सरकार के साथ भी केंद्र में कार्य किया और अपनी कार्य कुशलता की बदौलत लगातार केंद्र में महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्ति पाई है। महत्वपूर्ण बात यह है कि श्री विवेक जोशी जो नौ तीन उन्नीस सौ सतानवे से बाईस चार उन्नीस सौ अठानवे तक जींद में उपायुक्त रहे, इस दौरान मुझे भी उनके साथ जींद में काम करने का मौका मिला। उस समय हरियाणा में शराबबंदी का दौर था। पूरा प्रशासनिक अमला जिला में गांव-गांव में जाकर शराबबंदी को सफल बनाने के लिए आमजन को जागरूक करता था। उस समय हर कार्यक्रम में मैं जोशी जी और उनकी पूरी प्रशासनिक टीम के साथ हो, होता था। जिला में शराबबंदी को सफल बनाने के लिए प्रशासनिक अधिकारियों ने विवेक जोशी जी के नेतृत्व में बहुत ईमानदारी से कार्य किया। इन्हीं दिनों जींद और भिवानी में किसान आंदोलन भी हुआ। जिला का उचाना कस्बा किसान आंदोलन का केंद्र था। उचाना में किसान आंदोलन इस कदर उग्र हुआ कि किसानों ने उचाना रेलवे स्टेशन पर खड़ी मालवा एक्सप्रेस रेलगाड़ी की दो बोगियों को आग के हवाले कर दिया। आंदोलन का इतना उग्र रूप होने के बाद भी उपायुक्त श्री विवेक जोशी ने बहुत अच्छे तरीके से आंदोलन को हैंडल किया और किसी भी प्रकार की जान की हानि नहीं होने दी। लगातार आंदोलनकारियों के बीच खड़े रहे। साथ ही चंडीगढ़ में अपने आला अधिकारियों से भी कोऑर्डिनेशन बनाए रखा। उस समय मोबाइल फोन नहीं होते थे। रेलवे स्टेशन के पास एक पीसीओ की दुकान थी, उसी दुकान पर बैठकर लगातार चंडीगढ़ फोन मिलाते रहे और पल पल की रिपोर्ट मुख्यमंत्री और चीफ सेक्रेटरी के ऑफिस में देते रहे। रेलगाड़ी की जो दो बोगी जल रही थी, उन दो बोगियों के पीछे गार्ड की बोगी थी, जिसमें रेलवे विभाग का पाँच करोड़ का कैश रखा हुआ था। रेलवे गार्ड ने मुझसे बात की और बताया कि मेरी बोगी में पाँच करोड़ रुपए का कैश है, अगर इस बोगी में आग लग गई तो पाँच करोड़ का भी नुकसान होगा और बोगी भी जल जाएगी, इसलिए कोई इंतजाम कीजिए। तुरंत ही मैंने उपायुक्त श्री विवेक जोशी से बात की। उन्होंने जैसे तैसे किसानों को तितर बितर किया और खदेड़ा। इतने में रेलवे कर्मचारियों द्वारा कैश रखी हुई बोगी और अन्य बोगियों को जलती हुई बोगियों से काट दिया गया। तब तक जींद और नरवाना से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी पहुंच चुकी थी और सभी गाड़ियों ने बोगी की आग को बुझाने का काम किया। इस प्रकार से पूरी रेल को जलने से बचा लिया गया। किसानों को भी तितर बितर किया गया। आंदोलन खत्म हुआ। तब विशेष रूप से श्री विवेक जोशी जी ने मुझे शाबाशी दी थी। वो बात मुझे आज तक याद है। इस प्रकार की अनुभवी यादें उम्र भर साथ रहती हैं और जीवन में हौसला तथा उत्साह देती रहती हैं। श्री विवेक जोशी जी को हरियाणा दिवस के अवसर पर प्रदेश के मुख्य सचिव बनने पर बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। आशा करता हूं कि ऐसे मेहनती, कर्मठ और कुशल अधिकारी के नेतृत्व में उनकी पूरी प्रशासनिक टीम सरकार की योजनाओं और कार्यक्रमों को बेहतर ढंग से हर जरूरतमंद व्यक्ति तक पहुंचा पाएंगी, जिससे प्रदेश की जनता को लाभ होगा।